नमस्कार, न्यूज़क्लिक में आपका स्वागत है। आज हमारे साथ हैं आरती मल्होत्रा, जो डीपीएस ग्रेटर फरीदाबाद में पढ़ाती थी और उनके बेटे आरवी भी वहीं पढ़ते थे। इस साल फरवरी में आरवी ने खुदकुशी कर ली और उनके परिवार का कहना है कि इसका कारण, एक कारण था बुलिंग जो वो स्कूल में फेस करते थे। आरती जी आजकल उनके इंसाफ की गुहार लगा रही हैं। आइए उन्हीं से बात करते हैं। आरती, एक बात बताएँ कि उस समय जब आपका लड़का नहीं रहा इस दुनिया में, तो क्या हालात थे जिनसे वो गुजर रहे थे?
अ, मेरे लिए वो अभी भी है, मेरे साथ ही है। अ, उससे पहले जब वो लाइवली नहीं था, उसकी सोल तो हर समय मेरे साथ ही रहेगी। बहुत अच्छा था माहौल घर का, हम लोग बहुत खुश थे, हम माँ-बेटा, बट हाँ, स्कूल से उसको बहुत ज़्यादा बुली हुआ, जो कि उसने बाद में धीरे-धीरे करके मुझे बताया जब उसकी सिचुएशन बहुत पैनिक हो गई थी, डिप्रेशन में आ गया, तब मुझे पता चला कि उसके साथ कुछ बहुत ज़्यादा गलत चीज़ स्कूल में बहुत समय से होती आ रही थी, जिसको वो अकेले एज अ वॉरियर फाइट कर रहा था। Just because mother is a single parent, एक उसको इतना प्यार था, कंसर्न था मम्मा से कि उसको मम्मा को सब कुछ नहीं बताना था, हमेशा एक फ़ाइटर की तरह लड़ता रहा अकेले ही। तो बहुत लेट आकर के उसने बताया कि उसको लड़के बहुत ही गलत-गलत नामों से बुलाते थे। फिर उनकी हिम्मत इतनी ज़्यादा बढ़ गई कि they came to the sexual harassment and sexual assault at school hours.
और आपके बेटे ने आपको इसके बारे में बताया?
बेटे ने जब उसकी तबीयत ख़राब हो गई, क्योंकि मुझे नहीं पता था ये उसको क्या हो रहा है। एक दिन बुलिंग का चैप्टर आया, क्लास टेंथ में मिड सेशन चल रहा था, अगस्त का टाइम था, teacher was teaching online class in bullying chapter in English.
जी।
तो वो हुआ क्या, जैसे वो चैप्टर सुन रहा था, स्टोरी की तरह टीचर पढ़ा रही है, सुना रही है सारे क्लास में। मैं मैं एज ए टीचर मैं भी ऑनलाइन पढ़ा रही थी, तो हमारे टेबल ऐसे थे दोनों के, एक ही रूम हम शेयर करते थे पहले। तो अचानक से उसका ना हार्ट बीट बहुत तेज़ हो गया, फास्ट एकदम दिल ऐसे धड़कने लगा। मुझे तो उसकी बॉडी रिएक्शन से पता चला कुछ उसको बॉदर कर रहा है। फिर मैं उसके पास गई अपनी क्लास छोड़ के, म्यूट करके कि क्या हुआ बेटा, क्या हुआ? कहते, कुछ नहीं कुछ नहीं मम्मा। मैंने कहा रिलैक्स कर, लेट जा, मत पढ़, स्ट्रेस मत ले। शाम को भी सेम ट्रिगर हुआ उसको, same chapter again he was reading, same उसको क्या लगा, वो बुलिंग चैप्टर से उसको ये लगा कि सेम उसका स्टोरी है।
अच्छा।
He felt his self at the place of that girl.
तो वो स्टोरी एक गर्ल की होती है, उसको क्लास में बच्चे कैसे बुली करते हैं, पर लास्ट में वो बच्चे उसको सॉरी बोलते हैं। उस चैप्टर का एंड बहुत अच्छा है। तो पर यहाँ आरवी के साथ ऐसा नहीं हुआ कि उसके उसको किसी ने सॉरी भी बोला हो आज तक। कोई एंड ऐसा नहीं आया कि उसके फ्रेंड्स जिन्होंने आज तक उसको बुली किया या ऐसा किया, उसको सॉरी बोला हो। उस चैप्टर का एंड तो अच्छा था, पर आरवी की लाइफ अलग एंड पर ले आई उसको। So that was the first trigger जब मुझे लगा कि मेरे बच्चे के साथ बहुत कुछ uh, है health wise. I took him to the doctor और वहाँ पर उन्होंने मुझे बताया this is called panic attack, कोई हार्ट का इशू नहीं है, कुछ नहीं है। तो उसको मेडिसिन एसओएस देने पड़ते थे जब जब अटैक आता था, तो वो थोड़ा काम हो जाता था। uh, फिर उसकी थेरेपी स्टार्ट किए, सजेशंस दिए सबने थेरेपीज के लिए। तो जब थेरेपीज हुई तब पता चला कि he has been sexually assault also, it was not only bully. तो बुली के बारे में मैंने को जब पता चला तो मैंने स्टार्टिंग में इंफॉर्मेशन देती गई स्कूल में। पहले क्या स्टेज होती है कि आप टीचर्स को ही बताते हो, उसके क्लास टीचर्स को या अदर सब्जेक्ट टीचर्स को, तो he started complaining to those.
राइट।
पर क्या होता है कि आपके बच्चे बच्चे को ओवर सेंसिटिव बोल के चुप करा दिया जाता है, या आपका बच्चा टीचर वार्ड है तो उसको ये करके चुप करा दिया जाता है टीचर को कि आप तो टीचर हैं यहाँ की, आपको तो कॉपरेट करना है, no that can not be happen, no this is not happen. मतलब आपको वो चीज़ फिर प्रूव करने के लिए क्या सबूत लाओगे? बुली करने वाला वर्बली बुली करके चला गया, there is no evidence, how will you prove that your child is suffering?
राइट। हम्म। hmm.
Arvi का ना रबर बैंड्स होते हैं ना, लूम लूम छोटे जो रबर बैंड्स हम हेयर टाई करने के लिए यूज़ करते हैं, तो उसका किट आता था, उसमें वो बनाता था ब्रेसलेट्स वगैरह, ज्वेलरीज उसने वहाँ से, और क्विलिंग क्विलिंग स्ट्रिप्स आती है, क्विलिंग से ज्वेलरी बनाना, तो वो बना के अपने टीचर्स को, फ्रेंड्स को गिफ्ट करता था।
जी।
That was his hobby. शुरू ऐसे कुछ मुझे याद आ रही है चीज़ें। तो तो ये बातें क्लास में फैलती है, अरे लड़कियों वाले शौक हैं, ये तो लड़की है, लड़कियां इसके आसपास रहती हैं हर समय। तो फिर इसके दोस्तों ने यहाँ से बात शुरू हुई कि इसको बोला कि तू गर्लफ्रेंड बना, you should make a girlfriend and hang on with girl and go, you know, do this stuff that stuff. जो लड़के थे जो जो इसको असॉल्ट तक लेके आए। इसने कहा कि ये मेरे लिए नहीं बनी है चीज़ें, क्योंकि हम लोग इतने क्लोज फ्रेंड्स थे आरवी और मैं, हमारी बात हुई थी डील कि ट्वेल्थ के बाद गर्लफ्रेंड बनाएंगे, बॉयफ्रेंड तू अपना बनाइयो, खूब अपना मज़े करियो या फ्री। तो we were friend also, मतलब बहुत अच्छे फ्रेंड हम लोग, माँ बेटा से ज़्यादा we were friends. तो पर पहले फोकस स्टडी, अच्छे से पहले अपना फोकस करो जो अभी जिसके लिए जा रहे हो स्कूल में। तो he was very वेल नोइंग कि क्या करना है लाइफ में, उसको अपनी स्टेजेस पता थी लाइफ में कैसे आगे बढ़ना है, फोकस अभी क्या है, फिर क्या होगा, फिर क्या होगा। शुरुआत में उसको पता था अभी गर्लफ्रेंड वाला टाइम नहीं है, उसने नहीं, उसने मना कर दिया। तो then they started calling him कि इसका लड़कियों में इंटरेस्ट नहीं है तो gay, you are a gay, तू कहाँ आएगा, तुझे तो लड़के चाहिए ना, तुझे तो लड़कों में इंटरेस्ट होगा, तू क्यों लड़कियाँ गर्लफ्रेंड बनाएगा। Actually I don't know why people are tagging him like this. अगर एक्सप्लोरिंग है तो यार it can be, you know, आप कितने फैशन डिज़ाइनर देख लो, he wanted to become an fashion designer. तो फैशन डिज़ाइनर्स आपने देखा होगा, they use to wear that kind of different you know jewellery, they they their sense is completely different, like it's it's not common like others.
Right.
तो आप देख सकते हो उसके पिक्चर्स में, उसके जितने भी मैं डी एम्स यूज़ करती हूँ उसके, तो उसका ड्रेसिंग ही बिल्कुल डिफरेंट था, एकदम प्यारा, अलग, यूनिक। आप नॉर्मल क्लॉथ्स जो बा, बाकी बच्चे बाय करते वो भी वैसे ही करता था, पर उसको ऐसे ही कर देता था, उसका स्टाइल ही एकदम चेंज, प्यारा सा एकदम अलग आता था। तो वो he used to make accessories, फिर अपनी ड्रेस के साथ कॉम्बिनेशन बना के उसको कैसे ले जाना है, करना है। तो लोग उसको अगर ये कह दें कि गे है तो that is their perspective of thought, उसमें मैं क्या बोल सकती हूँ। अगर मैं कहती हूँ था भी, मैं कहती हूँ अगर था भी तो मेरा बच्चा है, प्राउडली मैं बोलती, बट मेरे बच्चे ने कभी ऐसा नहीं बोला, अनाउंस नहीं किया।
राइट.
ही ऑलवेज टोल्ड मम्मा I wanted to explore, I am not sure but I am. I said okay, तो क्या है, तू मेरा बच्चा है ना, कुछ भी होगा I am okay, you take your time, you are so young. आप ही बताइए क्लास टेंथ में, एट्थ में क्या, नाइन्थ में क्या सेक्सुअलिटी आइडेंटिफाई हो पाती है?
Hmm, right.
It takes time. तो I am also educator, I have seen many students, मैंने दस साल स्कूल में पढ़ाया है, तो हर एज के बच्चों को मैंने देखा हुआ, पढ़ाया हुआ है, तो मैं अपने बच्चों को क्यों मैं ऐसे अलाउ नहीं करूँगी। तो I was knowing कि ठीक है, अगर ऐसा कुछ निकल के भी आता है फ्यूचर में, अगर वो बोल देता है कि I am a gay, I am a homo, I am a bi, तो what does it make difference?
Right.
क्या वो मेरा बच्चा नहीं होता? या मेरा उसके लिए प्यार कम हो जाएगा?
Right.
बिल्कुल भी नहीं।
सो um, जो उन्होंने अपनी चिट्ठी में लिखा फरवरी में, उन उन इंसिडेंट्स के बारे में आपको पहले से पता था या चिट्ठी के ज़रिए ही मालूम पड़ा?
नहीं, मुझे पिछले साल अगस्त में पता चल गया था सारा कुछ।
ये सेक्सुअल असॉल्ट के बारे में भी?
हाँ, सितंबर में मैंने मेल लिख दिया था स्कूल को दैट हुआ क्या था कि जब थेरेपिस्ट से चीज़ें निकलनी शुरू हुई तो अभी भी वो एकदम वर्ड टू वर्ड जिसे कहते हैं ना, बच्चा माँ के सामने खुल के नहीं उस हिसाब से बता पाता। I told him to write it, बेटा जो भी तेरे को बॉदर करता है and whatever you want me to do in your life for your happiness, I am going to take that action, what do you want?
Sure.
He said mama मैं चाहता हूँ इनको, इनके ऊपर एक्शन हो। तो मैंने कहा what action you want? कहते हैं मम्मा एटलीस्ट इनको प्रिंसिपल मैम बुला के डांट दे, कुछ इनको अपनी गलती का एहसास हो, इन्होंने मेरी लाइफ को ऐसे कर दिया। तो मैंने कहा ठीक है, let's go ahead, so whatever you wanted to write to principal write it down on the paper और मैं आपकी तरफ से मैम को लिखती हूँ। तो इसने सारे इंसिडेंट जो भी इसके साथ हुआ, जैसे जैसे हुआ, जिस जिस तरीके से हुआ वॉशरूम में, एक एक एपिसोड को उस बच्चे ने पेन, पेन अपने पेन से पेपर पे लिख के मुझे दिया and I have copied the same. वो बहुत ही अच्छा राइटर था, मुझे पता था वो लिख के सारा एक्सप्रेस कर देगा, जो वो बोल नहीं पा रहा है लिख के सारा कुछ एक्सप्रेस कर देगा। तो उसने एक्सप्रेस किया अपने थॉट्स, फीलिंग, जो भी उसके साथ हुआ नहीं हुआ। तो सेम मेल मैंने मैडम को डाल दिया with the name of students, उसने नेम भी मेंशन किए। एक महीने बाद स्कूल का रिवर्ट आया
हम्म।
कि उनमें से छः बच्चे, पांच बच्चे स्कूल छोड़ के चले गए हैं, दो तीन बच्चे रहते हैं और वो मना कर रहे हैं, दे आर डिनाइंग. ये हुआ।
आपने पुलिस में जाने के बारे में सोचा?
नहीं, एक्चुअली उस समय आप कैसे सोच सकते हो पुलिस के बारे में जब आप वहाँ पे शुरू से काम कर रहे हो, दस साल हो गए आपको जॉब में, तो आप क्या करोगे, जो अपने पहले अथॉरिटीज़ या सीनियर्स को ही रिपोर्ट करोगे कुछ भी होगा तो।
और ये कोविड का वक्त भी था।
ऑन ट्रस्ट। कोविड का भी टाइम था, मेरी जॉब मेरे लिए कितनी इम्पोर्टेंट है या थी ये सबको पता था स्कूल में।
सो, अभी जो केस चल रहा है उसकी क्या स्थिति है?
पुलिस से मैं रिक्वेस्ट ही कर रही हूँ, चार महीने हो गए हैं कि आप एक्शन लीजिए। जो भी मैंने एविडेंसेस या जो पिछली आरवी के साथ जो भी सफरिंग थी सारा बताया विद प्रूफ्स, एक एक चीज़ का मैंने प्रूफ सबमिट किया है तो, बट एक्शन का अभी इतना डिले हो रहा है। मुझे उम्मीद तो दिखाते हैं बट मुझे नहीं पता ये कब होगा।
कोर्ट में क्या कार्रवाई शुरू हो गई है?
अभी चार्जशीट बाकी फाइनल अभी जाना है, जो कि एसआईटी टीम के जो भी ऑब्जर्वेशन, जो भी उन्होंने इन्वेस्टिगेट किया है उसके अकॉर्डिंगली ये लोग चार्जशीट बनाएंगे। तो उस चार्जशीट में जो भी सेक्शंस बनते हैं, तो I am I am requesting कि ये POCSO के जितने भी कड़े से कड़े सेक्शंस इसमें बनते हैं केस में, जो भी इससे रिलेटेड हैं, बच्चे ने जो भी बताया, he has been raped even the multiple times he has written it, जो कि उसकी राइटिंग है, उसकी रिकॉर्डिंग्स हैं वेयर ही स्टेटिंग, तो उस बेसिस पे जो भी POCSO के सेक्शंस बनते हैं इसमें जो जो भी इन्वॉल्व हैं लोग, उनके ऊपर कार्रवाई की जाए और एक्शन लिया जाए कड़क।
So now what is your expectation? आप क्या उम्मीद करती हैं?
जो पहले नहीं हुआ वो अब होना चाहिए। जो आरवी रिक्वेस्ट करता हुआ चला गया कि एक्शन लिया जाए इन बच्चों के ऊपर जिन्होंने मेरे साथ गलत किया, वो मुझे बोलता था मम्मा क्रिमिनल्स क्या ऐसे खुले घूमेंगे, जस्ट बिकॉज उनकी जान पहचान है, जस्ट बिकॉज ये स्कूल बहुत बड़ा है इसीलिए। और आज भी उसकी मम्मा उसी लिए फ़ाइट कर रही है। मैंने ये फ़ाइट लड़नी थी, सच बताऊँ ना, आरवी जब ठीक हो जाता तब। आप ये बताइए, एक बच्चे की मेंटल सिचुएशन नहीं है बात करने की। आज हम हम लोग भी जैसे मीडिया में मैं बात कर रही हूँ जितनी बार भी, हम लोग क्या करते हैं, बात करते हैं तो ट्रिगर होता है, होता है ना नेचुरली।
राइट।
आप उसी ज़ख्म को कुरेदोगे बारी बारी तो हालत ख़राब होती है। और मैं उसकी हालत माँ तो सबसे ज़्यादा जानती थी कि मुझे उससे वो बातें नहीं कर निका करनी है बारी बारी, उस ट्रिगर को नहीं डिस्कस करना, उसको सेटल करना है पहले, उसको काम करना है कि हाँ बहुत कुछ अच्छा हो सकता है लाइफ में। तब हमने इस लड़ाई को लड़ना था मिलके दोनों माँ बेटा ने।
लेकिन आपकी जॉब जाने की आपकी जॉब जाने के लिए क्या वजह दी आपके?
पर पहले जस्ट बिकॉज़ केस स्कूल में मैंने ये कर दिया है और केस की इन्वेस्टिगेशन के लिए मुझे रिलीव किया है बोल रहे हैं, ये बोल रहे हैं relieve, they are relieve me from my services, और जिसका एक्सप्लेनेशन सिर्फ इतना सा दिया है और कोई क्लैरिटी नहीं है उसमें भी, डिप्लोमेटिक लैंग्वेज है काफ़ी लेटर का।
तो आपको सैलरी नहीं मिल रही है?
सैलरी अभी आ, आई है आफ्टर मीडिया एंड ऑल, ये सब हल्ला होने के बाद सैलरी आ गई है। और मुझे ये नहीं पता वो आज आएगी, अभी कल तक आएगी या अगले महीने भी आएगी कि नहीं आएगी, कोई सिचुएशन की क्लैरिटी नहीं देते हैं। मैं पूछती हूँ तो अब ये सैलरी भी थ्री मंथ नोटिस वाली है या कौन सी पैसे आ रहे हैं, I should know ना, क्या है ये, कोई क्लैरिटी ही नहीं देने को राज़ी बाय मेल।
राइट। स्कूल की तरफ से और कोई कम्युनिकेशन?
नेवर एवर। हाँ, कम्युनिकेशन था सेटल करने का कि आप इस चीज़ को ख़त्म करो। मैंने कहा ठीक है। एक पॉइंट पे मुझे लगा कि आरती माफ़ कर, छोड़, वो भी बच्चे हैं किसी के, स्कूल में भी और बच्चे पढ़ते हैं। तो मैंने एक रिक्वेस्ट करी थी, ट्वेंटी फोर्थ फेब को वो गया लाइफ से हमारे पास से। आ, मैंने एट्थ अप्रैल को स्कूल में बर्थडे होता आरवी का, आई जस्ट रिक्वेस्टेड देम कि मैं उसकी फ़ोटो भेज दूँगी और फ्लावर्स भेज दूँगी। उसकी क्लास के बच्चे, उसके क्लास के जितने सेक्शंस हैं, तीन चार सेक्शन होते हैं हर एक क्लास के, तो वो बच्चे और उसके जो पढ़ाते थे टीचर्स, जस्ट फ्लावर लेके उसको श्रद्धांजलि दे दें, just to sorry, just for his peace. They have denied till now. अभी तक कोई इंस्टीट्यूशन जहाँ पे कोई बच्चा वो क्लास टू से पढ़ता था वहाँ पर, आज तक उसके लिए प्रेयर नहीं हुआ, टू मिनट का साइलेंस नहीं हुआ स्कूल में।
और पुलिस का क्या रिस्पॉन्स रहा है इस केस पे आपकी तरफ, आपके आपके साथ वो कम्युनिकेट करते हैं नेक्स्ट स्टेज के लिए?
करते ही हैं बस, हाँ, क्योंकि उनको पता है, क्योंकि मैंने उनसे कभी बदतमीज़ी से बात नहीं की। मुझे जैसे ही बोलते हैं मैं मान के आ जाती हूँ विश्वास करके। I have respect, I have requested to Anil Vij ji, home minister Anil Vij ji के पास भी मैं गई थी। उनके सपोर्ट से क्या हुआ, उन्होंने ये बोला कि एसआईटी हेड चेंज कर देते हैं। यहाँ के कमिश्नर ऑफ पुलिस ने एसआईटी हेड चेंज किए, तो उससे मुझे काफ़ी केस में लगा चेंजेस कि अब काम होने लगा है, जो कि काम रुक गया था तीन महीने तक कुछ नहीं हुआ था according to me, according to them तो वो कर रहे थे। अभी एक महीने से ही काम होना शुरू हुआ है, जब मैं थोड़ा सा वापस अपना दुख भूल के कि इसी में मेरा सुख है कि मेरे बच्चे को इंसाफ मिलेगा, वही वो चाहता है, वही मैं चाहती हूँ।
और जो स्टूडेंट्स हैं जिनका नाम उन्होंने दिया, उनके या उनकी फैमिली की तरफ से कोई आपको अप्रोच करता है?
कभी नहीं, कोई सॉरी नहीं, कोई बात नहीं, कोई मतलब नहीं किसी का।
ऑलराइट।
Alright.
क्योंकि उनको पता है स्कूल उनको बचा रहा है मैम, स्कूल उनको बचा रहा है, स्कूल is supporting them. अगर एक बात बताइए, वो बच्चे स्कूल छोड़ के चले गए, मैंने माना अगर चलो उनकी बात भी मानते हैं, स्कूल छोड़ के चले गए बच्चे अगर वो कहते हैं, तो क्या वो कल्प्रिट नहीं कहलाते? क्या वो उन्होंने गलती नहीं की थी? क्या हम उनको आज़ाद छोड़ दें दूसरे स्कूल में वो ऐसा करें और बच्चों के साथ, या हम उनको बुला के उनकी काउंसलिंग करें, या हम उन्हें बुला के डांट लगाएं?
Right.
जब आप ट्रस्ट करते हो ना तो आपको भी वापस एक्सपेक्टेशन होती है, तो वो नहीं हुआ आरवी के लिए।
राइट. Okay Aarti ji, thank you very much हमारे साथ जुड़ने के लिए।
Thank you.